एक अलग तरह के रॉकेट रियूजेबिलिटी की तरफ बढ़ते हुए ISRO ने एक बड़ा टेस्ट किया जिसका नाम है IAD. अब इसके बाद काफी लोग कंफ्यूज थे कि ये IAD क्या है, कहाँ यूज होगा, क्यों यूज होगा। IAD मतलब Inflatable Aerodynamic Decelerator. अब ये kind of inflatable heat shield है, पर करंटली वो हीट के साथ डील नहीं कर सकता, शायद फ्यूचर में करे। समझाता हूँ मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। तो IAD कुछ ऐसे दिखता है, ये तीन टॉरॉइड्स है, ये केवलार फैब्रिक से बना हुआ है। इसे भरने के लिए वो नाइट्रोजन इस्तेमाल करते हैं और ये भरने के बाद 1.3 मीटर लंबा हो जाता है। इसे स्टोर करते वक्त इस टेस्ट में ISRO ने इसे ऐसे स्टोर किया, इसे भरने के लिए जो नाइट्रोजन इस्तेमाल किया था वो इस स्फीयर में स्टोर था। स्फीयर में भरने के बाद IAD में करीब 236 लीटर्स ऑफ नाइट्रोजन था। मैं और मेरे मेंबर्स ने डिस्कॉर्ड सर्वर पे बहुत ट्राई किया इसे कैलकुलेट करने का कितना वेट हो सकता है नाइट्रोजन का इसमें। तो हम, हमारा एवरेज आया करीब 280 टू 300 ग्राम्स पे, पर शायद हम गलत थे। तो क्या करेगा ISRO इसके साथ और इस टेस्ट में ISRO ने क्या किया? ISRO ने इस टेस्ट में IAD को Rohini rh300 rocket के ऊपर टेस्ट किया। अब टेस्ट को समझने से पहले Rohini rh300 का नॉर्मल जो चलता है वो समझ लेते हैं। Normally Rohini rh300 ये लॉन्च होता है एक्सपेरिमेंट्स के साथ, इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट स्टोर्ड होता है। ये रॉकेट ऊपर जाता है, कुछ टाइम के बाद ऊपर एक्सपेरिमेंट स्टार्ट हो जाएंगे, वो कुछ भी हो सकता है, कोई डेटा कलेक्शन या कोई टेस्ट। एकदम टॉप पे यानी अपोगी पे वो जीरो ग्रेविटी एक्सपीरियंस करेगा, फिर रॉकेट ये नीचे आने लगेगा। नीचे आते आते ये पूरा अपना जो डेटा है एक्सपेरिमेंट्स का वो ट्रांसमिट करेगा और फिर इवेंचुअली ओशन में गिर के ये डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तो ये एक सब ऑर्बिटल लॉन्च है, मतलब हम ऑर्बिट में नहीं जा रहे। Rohini rh300 करीब 100 किलोमीटर के आसपास ऊपर जा सकता है। अभी आप देख सकते हो ये रॉकेट पूरा का पूरा डिस्ट्रॉय हो जाता है गिरते ही, और उसके साथ एक्सपेरिमेंट्स भी डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। इसका मतलब ये है कि हम ऐसे ही एक्सपेरिमेंट्स कर सकते हैं जो ऑर्बिट से हमें या सब ऑर्बिट से हमें डेटा भेज सकते हैं। हम ऐसे एक्सपेरिमेंट्स नहीं कर पाते हैं जिसमें हमें स्पेस भेजना है, वापस लाना है और उसे फिर ऑब्जर्व करके कोई और कंक्लूजन वगैरह जो है निकालना है या डेटा निकालना है। पर अगर हम इस पेलोड सेक्शन को रिकवर कर पाते तो मजा आ जाता। तो ISRO ने इसी की तरफ एक कदम बढ़ाया। इस केस का, इस IAD test का rh300 rocket कुछ ऐसे दिखता है, या ब्लोन अप ग्राफिक देख सकते हो ISRO का। इसमें आप देख सकते हो ऊपर पेलोड पे है जिसमें एक्सपेरिमेंट्स होगा, उसके ऊपर IAD स्टोर्ड है। इस केस में लॉन्च ऐसे दिखा, रोहिणी ऊपर गया, अपना एक्सपेरिमेंट्स वगैरह स्टार्ट किया। बहुत ऊपर पहुंचने से पहले उसने अपना IAD को इन्फ्लेट किया। अब जैसे वो नीचे आने जा रहा था, सिंस IAD इन्फ्लेटेड था, इतना बड़ा सरफेस एरिया है उसे नीचे आते वक्त, मतलब इतना सारा क्रॉस सेक्शन है ड्रैग के लिए हवा के साथ। इसका मतलब है कि वो बहुत स्लोली नीचे आएगा। बहुत स्लोली एक रिलेटिव टर्म है। अगर आप ये ISRO का चार्ट देखो तो आप देख सकते हो कि जब वो नीचे पहुंचा वो 48 मीटर्स पर सेकेंड पे इंपैक्ट किया। अब ये नॉर्मल से तो स्लो ही है, पर अगर हम देखने जाए दूसरे कैप्सूल्स को, जैसे Blue Origin का कैप्सूल, वो नीचे आता है करीब 6 मीटर्स पर सेकेंड पे, और फ्यूचर में जब gaganyaan भी नीचे आएगा तो वो भी, वो भी इसी स्पीड के आसपास नीचे आएगा। अब ऑब्वियसली वो बड़े पैराशूट्स इस्तेमाल कर रहा है, पर इस केस में क्या हो रहा है, इस केस में IAD एक पैराशूट की तरह नहीं पर एक बैलूट या एक ड्रोग शूट की तरह काम कर रहा है। मतलब ये जो कैप्सूल्स नीचे आते हैं उससे पहले एक और छोटे पैराशूट्स फायर होते हैं जो हायर वेलोसिटी पे हम यूज कर सकते हैं, तो फटते नहीं। और जैसे कैप्सूल नीचे आते हैं, gaganyaan जैसे कैप्सूल्स अपना मेन पैराशूट लॉन्च करेंगे जो बहुत बड़ा होता है और थिकर एटमॉस्फेयर के लिए बनता है। तो ये एक पैराशूट रिप्लेसमेंट तो नहीं है, पर एक ड्रोग शूट रिप्लेसमेंट जरूर है। पर आप बोलोगे पर इसका ऑब्जेक्टिव था एक्सपेरिमेंट्स को रिकवर करना, ये तो होगा नहीं इससे। और ISRO ने भी मेंशन नहीं किया अपने डॉक्यूमेंट में कि ये सक्सेसफुली रिकवर किया कि नहीं, उसका मेंशन ही नहीं था। तो आगे क्या ISRO प्लान कर रहा है इसी के साथ एक DroneNet Technology, मतलब वो ड्रोन्स के ऊपर एक नेट फ्लाई करेंगे। ऑब्वियसली बहुत स्ट्रॉन्ग ड्रोन्स होने पड़ेंगे, क्योंकि अगर आप इसका मास देखो ISRO के हिसाब से तो 70 केजी था लैंडेड। तो ISRO प्लान कर रहा है ड्रोन के नेट्स इस्तेमाल करके IAD को उसके ऊपर लैंड करवा के बोट के पास लेके जाना। पर 48 मीटर्स पर सेकेंड बहुत ज्यादा फास्ट है। आप हाथ पे ही अपना एक मीटर कर लो, वैसे 48 लंबे एक सेकेंड में ट्रैवल कर रहे हो। पर ISRO एक चीज जरूर कर सकता है या करेगा, सिंस अगर इमेजिन करो आपका जो IAD है वो 48 मीटर्स पर सेकेंड से नीचे आ रहा है, आप क्या कर सकते हो, अगर आपको लोकेशन पता है तो आपका जो DroneNet है वो उसी के साथ अलाइन हो सकता है और वो खुद नीचे आने लगेगा 46 मीटर्स या 47 मीटर्स पर सेकेंड पे। अभी क्या होगा, अगर आप रिलेटिव वेलोसिटी देखो तो वो दोनों 1 मीटर पर सेकेंड पे टकराएंगे जो मैनेजेबल है, और फिर जैसे ही वो कलेक्ट करता है DroneNet क्या अपने स्टेज को, वो फिर खुद को जोर से decelerate कर सकता है, नीचे आ सकता है और फिर बोट के पास जा सकता है। इस केस में प्रॉपर प्रॉपर रिकवरी होगी उस स्टेज की। पर क्वेश्चन आता है क्या ये इसी छोटे रॉकेट्स के तक लिमिटेड रहेगा? अगर आप ये सोमनाथ सर का वापस स्लाइड देखो तो इसमें वो रोहिणी का फर्स्ट स्टेज रिकवर कर रहे हैं बड़े पैराशूट के साथ DroneNet पे। रिसेंटली बैंगलोर स्पेस एक्सपो जहां मैं विजिट किया था उसके वीडियोस आएंगे या आ गए होंगे अगर आप फ्यूचर में देख रहे हो। तो ISRO ने ये ग्राफिक दिखाया, ये जो है वो GSLV Mark three rocket, हमारे सबसे बड़ा रॉकेट, उसका जो कोर स्टेज है एल वन टेन स्टेज, उसका ग्राफिक है और उसके ऊपर IAD डाला है ISRO ने। ये IAD करीब ऑलमोस्ट बारह मीटर का है अगर हम रफ मेजरमेंट ले तो। यानी आप इमेजिन करो कितना सारा नाइट्रोजन लगेगा इसको भरने के लिए। और ऊपर से जिनसे ड्रोग शूट है, जैसे ही नीचे आएगा इसको पैराशूट्स भी लगेंगे फ्यूचर रिकवरी करने को। तो पता नहीं ISRO इसके साथ कितना सीरियस है बड़े रॉकेट्स के लिए, क्योंकि एनीवेज वो फ्यूचर में स्पेसएक्स की तरह रेट्रो प्रोपल्शन से लैंडिंग करने का प्लान है, जैसे मैंने आपको प्रीवियसली एक्सप्लेन किया था उनका एडमायर व्हीकल जो बन रहा है टेस्टिंग के लिए। और शायद ISRO इसे इंप्रूव करके इंटरप्लानिटरी मिशन जैसे वीनस, मार्स को भी इस्तेमाल करे। तो हाँ, देखने लायक होगा क्या होता है, बट ये एक इंटरेस्टिंग चीज़ है जानने के लिए। आपका कोई थॉट्स, ओपिनियंस या क्वेश्चन है जरूर कमेंट्स में जान डाल दो। ज्ञान की गरीबी सबसे बड़ी। जय हिंद, जय Bharat. Special thanks to Manoharan, Kartikeya Deval, Jayam Sharma, Vutla Chaitanya, Rohit Suvarna, Narayan Prasad, Pradeep Mohandas, Akash Patil, Amit Nambiar, Tanmay Deshpande, Nishant Kumar, Vishal Barot, hydrating, Krupal Patel और रजत देशपांडे।